दोस्तों, कल हम YouTube पे एक वीडियो डाले थे जिसमें अपने dhruv rathee भैया लेफ्टिस्ट्स के बारे में बता रहे हैं डिटेल में। वीडियो जाके देखिएगा, बहुत मजा आएगा। उसमें हम टाइटल में डाले थे duggal sahab। तो मेरे कुछ दोस्त हमको कॉल किए, पूछे कि duggal sahab कौन है। duggal sahab कौन है ये हम आपको बताएंगे। उससे पहले आप देख रहे हो कि हम काला टीका लगा के वीडियो बना रहे हैं। क्या कि हमको पता चला है कि जो भी duggal sahab के खिलाफ वीडियो बनाता है, duggal sahab के चमचे उसकी वीडियो को मास रिपोर्ट कर देते हैं, उसके चैनल पे स्ट्राइक वगैरह पड़वा देते हैं। तो नज़र वज़र ना लगे इसलिए काला टीका लगा लिए हैं। अब आते हैं मुद्दे पे, duggal sahab कौन है। लोग किसी आदमी के बारे में जानने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड तभी होते हैं जब उसने कोई बहुत बड़ा काम किया हो या फिर वो बहुत बड़ा चूतिया हो। यहाँ पे हम किस कैटेगरी के बारे में बात कर रहे हैं आपको मालूम है। लोग dhruv rathee को duggal sahab कहते हैं। क्यों कहते हैं आपको डिटेल में बताएंगे। ये डिटेल जानने के बाद ना आपको गूगल पे सर्च करने की जरूरत पड़ेगी, ना आपको कोई यूट्यूब वीडियो देखने की जरूरत पड़ेगी, ना ही आपको कहीं इंस्टाग्राम, ट्विटर कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि लोग इसको duggal sahab क्यों कहते हैं। अगर आपको याद होगा तो बॉलीवुड में एक मूवी आई थी जिसका नाम था मुझसे शादी करोगी। इसमें सलमान खान, अक्षय कुमार और प्रियंका चोपड़ा थे। हाँ वही, कब तक जवानी छुपाओगी रानी। इसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग किरदार था duggal sahab, जिसको निभाया था लेजेंड माननीय कादर खान साहब जी ने। उन्होंने इस किरदार को बहुत ही बखूबी निभाया था। इस किरदार के साथ एक प्रॉब्लम थी। duggal sahab के सर में एक बार चोट लगी थी जिसके कारण उनके दिमाग में एक ब्लड क्लॉट हो गया था। उस क्लॉट की ये खासियत थी कि अलग-अलग दिन वो क्लॉट अलग-अलग जगह पे मूव करता रहता था और किसी पर्टिकुलर जगह पे मूव करने पे duggal sahab को अनोखी टाइप की बीमारी हो जाती। जैसे अगर वो क्लॉट किसी पर्टिकुलर एरिया में है तो duggal sahab अंधे हो जाते थे, अगर वो किसी और एरिया में मूव कर गया तो duggal sahab गूंगे हो जाते थे। किसी दिन duggal sahab बहरे हो जाते थे, किसी दिन अंधे हो जाते थे, किसी दिन गूंगे हो जाते थे, किसी दिन पागल हो जाते थे। लेकिन उनकी बीवी बहुत ही समझदार थी। हर दिन अपने घर के बाहर बोर्ड पे लिख देती थी कि duggal sahab आज अंधे हैं, आज गूंगे हैं, आज बहरे हैं, ताकि बाहर के लोगों को ये पता चल सके duggal sahab को आज प्रॉब्लम क्या है। सेम प्रॉब्लम हमारे duggal sahab के साथ भी है। इनके दिमाग में भी एक ब्लड क्लॉट है जो विभिन्न एक्सपर्टीज एरियाज में घूमता रहता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर वो ब्लड क्लॉट किसी पर्टिकुलर एरिया में है तो duggal sahab ज्ञान पेलेंगे कि इसराइल और फिलिस्तीन की लड़ाई को कैसे सुलझाया जा सकता है, अगर फिलिस्तीन हमला करे तो इसराइल को उसका जवाब कैसे देना चाहिए, वगैरह वगैरह। अगर वो ब्लड क्लॉट किसी और एक्सपर्टीज एरिया में पहुंच जाता है तो duggal sahab किसी सॉफ्टवेयर के बारे में अपना अनुपम ज्ञान पेलेंगे। अगर वो ब्लड क्लॉट किसी और एरिया में पहुंच जाता है तो duggal sahab ये बताएंगे कि भारत की जीडीपी का ग्रोथ रेट कम क्यों है। वही ब्लड क्लॉट अगर घूम के किसी और एरिया में पहुंच गया तो duggal sahab आपको ये बताएंगे कि कंगना रनावत और महाराष्ट्र सरकार के बीच में क्या प्रॉब्लम चल रही है, क्योंकि कंगना रनावत और महाराष्ट्र सरकार खुद डॉक्यूमेंट लेके इनके पास गई थी। लेकिन duggal sahab के पास एक और एडिशनल ब्लड क्लॉट भी है जो कि एक ही जगह स्थिर रहता है और वो क्लॉट इनको हमेशा एंटी इंडिया बोलने पे मजबूर करता है। तो इनको हम डबल duggal sahab बोल सकते हैं। मैंने डबल duggal बोला है, डबल कुछ और नहीं बोला, इसीलिए कल को कोई एडिट नहीं करेगा इस वीडियो को। अब इतना सब कुछ बताने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि इनको लोग duggal sahab क्यों कहते हैं। आप इनको duggal भी कह सकते हैं, डबल duggal भी कह सकते हैं। अगर किसी को अभी भी समझ में नहीं आया हो कि dhruv rathee को लोग duggal क्यों कहते हैं तो वो comment में पूछ सकता है, मैं और डिटेल में बताऊंगा उसको। और लास्ट में मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि मूवी वाले duggal sahab की बीमारी का कोई इलाज नहीं था और इस duggal sahab की बीमारी का भी कोई इलाज नहीं है। ये ऐसे ही आगे बढ़ते रहेंगे, चुतिया करते रहेंगे।